नाइट मैचेज दिल्चस्प होते हैं, एक बढ़िया मैच देखने को मिल सकता है आज दोनों टीमों के कप्तार और मैच रेफरी मैदान में टॉस के साथ तयार है ये हैं दोनों टीम्स के खिलाडी, जो आज मैदान में उतरेंगे, एक दूसरे के साथ फिडेंगे फिल्डिंग टीम आज पूरे जोश में दिख रही है, दोनों सलामी बल्लेबाज मैदान में उतरते हुए खेल दिया है गैप में, दूसरे रन की कोशिश जरूर करेंगे आज ये बल्लेबाज किसी फील्डर तो मौका नहीं वहाँ पर और गेन सीधा सीमा रेखा के बाहर इस गेन को भेजा है हवाई यात्रा पर और दर्शकों के बीच किया है डिपॉजिट, गजब का छक्का गेन बाज लाचार, बल्लेबाज के खाते में पूरे चार साथ में फ्री हेट महीन सी थी दरार, उसमें से जड़ दिया चार और ये गेन गई सीमा रेखा वाँ बैट पे लगते ही मानों बाउंडरी लिखी हुई थी इस पे कमाल की टाइमिंग किसी फील्डर को मौका नहीं वहाँ पर और गेन सीधा सीमा रेखा के बाहर सुन्दर शॉट, गैप में सीधा चार रंस के लिए अच्छी साजेदारी, दोनों ने रिस्पॉंसिबिलिटी को साजा की ये गेंद बास नाजवाब शॉट, गेंड डाली स्लॉट में, बल्लेबास में उसको पार्किया, पार्किंग लॉट गैप में खेला है, दो रंस मिल सकते हैं अर्ध शता, फिफ्टी, शांदार फॉर्म में दिख रहे हैं बल्लेबास वाह, इसे कहते हैं अद्भूत कैच, कैच ओ दो मैच की श्रेणी में इससे जरूर शामिल करना चाहिए पैविलियन की और लोटना पड़ेगा और ये हवाई फायर और दर्श को गो किया है फील्डर्स में तब्दील गैप में खेला और एक रंचुरा लिया करीबी मामला हो सकता है ये तीसरे अंपायर के फैसले का इंतजार ओ यू टी आउट चलिए वापस पैविलियन की तरफ बड़ी सफलता पूरी टीम उत्साइथ होगी इस विगेट के बाद गैप में खेला है दो रंज मिल सकते हैं एक बहुत ही अच्छी पारी खेल रहे हैं बल्लेबास अपना अर्ध शतक पूरा किया टीम को एक अत्रिक्त रं और साथ में फ्री हेट दमदार शॉट और काड़क शॉट छेर बल्ले से गेंद का जबरदस संपर और यहां पे पहली पारी समाप थुई फिल्डिंग टीम आज पूरे जोश में दिख रही है एक और एक दो नहीं ग्यारा बनना होगा इन ओपनर्स को रं और साथ में फ्री हेट ला जवाब स्ट्रोक है यह रं और साथ में फ्री हेट वह वह बड़ी अच्छे रन मज़ा आता है इनको इस अंदाज में बल्ले बाजी करते हुए देखने में मिलेंगे पूरे चार रंग शांदार शॉट इस खिलाडी के पास ताकत भी है और नजाकत भी चतुराई भरा चौका वह या क्लीन बैट स्विंग देखने को मिला यहां बल्ले बाज का पूरे चे रन मिलेंगे गैप में खेला और एक रंचुरा लिया अच्छी साज़दारी दोनों बल्ले बाजों ने अच्छा साथ निभाया एक दूसरे का चौका मिलेगा अंपर वा यह साथ में फ्री हेट मिलेंगे पूरे चार रंस अच्छी कैच और यह आउट शॉट को बिलकुल टाइम नहीं कर पाए बड़ी सफलता पूरी टीम उत्साइथ होगी इस विकेट के बाद यह हवाई फायर अलविदा टाटा बाए बाए मिलते हैं बाउंडरी के पार छेरा नगा बाजुए खोलने का था मौका और जड़दिया चौका गेंद बाजी कर रहे हैं गैप में खेला है दो रंज मिल सकते हैं और इसी के साथ बल्ले बाज ने अपना अर्थ शतक किया पूरा गेंद को हवाई यात्रा पे भेजा है और ये आउट कजब की फूर्ती दिखाई है फील्डर ने यहां पर बहुत शांदार पकड़ा कैच बहतर पारी की अपेक्षा थी आज पर निराशा लगी हाथ काड़क शौर्ट छे रन एरियल रूट चुना है इस बार वाँ इसे कहते हैं अदभूत कैच कैच ओ दो मैच की श्रेणी में इससे जरूर शामिल करना चाहिए पैविलियन की और लोटना पड़ेगा ना खुश मायूस ना राज निराश बल्ले बास किस तेजी के साथ कैच पकड़ा है खिलाडी ने ऐसा लगा मानो बिजली की रफ्तार है इनके पास मायूस होंगे बल्ले बास क्योंकि उनकी पारी में लग चुका है पून विराम महीन सीथी दरार उसमें से जड़ दिया चार और ये गेंद गई सीमा रिखा पारी है आउट जबर्दस कैच यकीनन इस से बहतर स्ट्रोक खेल सकते थे बल्ले बास लेकिन इस वाके पे गल्ती कर बैठे काड़क शॉट छे रन और इस गेंग के गुमशुदा तलाश केंदर में रिपोर्ट लिखवाई है अब नहीं मिलेगी किसी को ला जवाब शॉट गेंडाली स्लॉट में बल्ले बास ने उसको पार्किया पार्किंग लॉट में बहदरीन शॉट लेंद को जल्दी से पड़ा और खूबसूरत चौक का जड़ा यह हवाई फायर अलविदा टाटा बाइबाई मिलते हैं बाउंडरी के पार चेरा और यह बल्ले का किनारा लगा पर बल्ले बास बचे और यह विनिंग रांज बढ़िया मैच जीता है बैटिंग टीम ने शानदार प्रदर्शन बल्ले क्लाइब if Caesar खुआ झाण झाल यह तून भील झाल झाल